इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Robeta 16 Tablet कान के अंदरूनी हिस्से में रक्त के प्रवाह में सुधार करता है, जिससे वहां अतिरिक्त तरल पदार्थ का दबाव कम हो जाता है। ऐसा माना जाता है कि यह दबाव मतली, चक्कर यानी कि चक्कर आना, टिनिटस यानी कि आपके कानों में बजना और मेनियर की बीमारी वाले लोगों में सुनवाई हानि के लक्षणों का कारण बनता है। यह दवा लक्षणों को हल्का बनाती है और लक्षणों को प्राप्त करने की संख्या को कम करती है। यह अधिक प्रभावी होगा यदि आप इस दवा को नियमित रूप से निर्धारित के रूप में लेते हैं, तो कोशिश करें कि खुराक न चूकें। आपको कोई भी सुधार दिखाई देने में कुछ हफ्ते लग सकते हैं, लेकिन इसे लेते रहें, भले ही आप बेहतर महसूस करें, जब तक कि आपका डॉक्टर इसे रोकना सुरक्षित न करे। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। Robeta 16 Tablet भोजन के साथ या बिना भोजन किए इसे लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरीयता के साथ लिया जाए। Robeta 16 Tablet एक हिस्टामाइन एनालॉग है। यह आंतरिक कान में रक्त प्रवाह में सुधार करके काम करता है, जिससे वहां अतिरिक्त तरल पदार्थ का दबाव कम हो जाता है। अतिरिक्त तरल पदार्थ मस्तिष्क को संकेत भेज सकता है, जिससे मतली, चक्कर आना या कताई संवेदनाएं यानी कि मेनियर रोग के लक्षण हो सकती हैं। Robeta 16 Tablet मेनियर रोग के लक्षणों से राहत दिलाने के लिए कान के अंदरूनी हिस्से से दिमाग तक भेजे जाने वाले तंत्रिका संकेतों को भी कम करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।